Problem number twenty one को देखो भाई, आप आपसे कह रहा why is the value of the g is more at poles. G की वैल्यू पोल्स पर ज़्यादा होती है as compare to the equator, equator के मुकाबले। अब आप लोगों को ये नहीं पता होगा, या बहुत सारे बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिन्हें ये नहीं पता हो पोल्स और इक्वेटर क्या होते हैं, बता देता हूँ। ये देखिएगा, मेरे पास ये अर्थ है, ये अर्थ जिसके जिन पॉइंटों के अलोंग ये रोटेट कर रही है इन्हीं को पोल कहते हैं। एक पोल ये है और दूसरा पोल ये है। इसको ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल कहते हैं, इसको ज्योग्राफिकल साउथ पोल कहते हैं। बिल्कुल बीच वाली लाइन को, बिल्कुल बीच वाली लाइन को इसको कहते हैं इक्वेटर। हमारी जो हमारा जो देश है इंडिया, वो इक्वेटर के जस्ट ऊपर है, ठीक है। तो हम जो है इक्वेटर से ऊपर लाई करते हैं, तो बीच वाला पॉइंट जो है अर्थ का, इसको इक्वेटर कहते हैं। अब होता क्या है, जो इक्वेटर है ना, इक्वेटर ये थोड़ा सा फैला हुआ है। आप ये कह सकते हैं कि अर्थ की जो शेप है स्फेरिकल ना होकर के थोड़ी सी चपटी है। तो आप ऐसे ले सकते हैं अर्थ की शेप को। मैं प्रॉपर प्रॉपरली ले लेता हूँ। एक मेरे पास सर्कल है, तो अर्थ जो है कुछ इस तरह की है, अर्थ कुछ इस तरह की है। तो आप देख पा रहे होंगे अगर सेंटर ये ले लिया जाए तो ये जो है ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस के मुकाबले में कम है। तो ये डिस्टेंस जो है इक्वेटर की है। इक्वेटर पर जो रेडियस होती है ऑन एन एवरेज इक्कीस किलोमीटर ज़्यादा होती है as compare to the poles. और आपको पता है जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है ये होता है जी एम अपॉन are का स्क्वायर। तो ये है जी एम अपॉन are का स्क्वायर पोल्स पर, और वहीं इक्वेटर की बात करोगे तो भाई ये हो जाएगा G M upon R plus twenty one का स्क्वायर। और आपको पता है जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है वो आर के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो आपने देखा ये डिस्टेंस बढ़ गई तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कम हो गया। तो यहाँ पर इस पट्टी पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या होता है, लेस होता है, और ये जो पोल्स हैं सिरे यहाँ पर यहाँ पर जो है ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर जी की वैल्यू क्या होती है, वो लार्ज होती है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा क्यों लार्ज होती है, क्यों कम होती है। रीज़न मैंने आपको सब कुछ दे दिया इसी क्वेश्चन के अंदर। अगली प्रॉब्लम में मुलाकात करता हूँ। Thank you so much.